मेल मर्ज इस section में हम word processor के एक बहुत एहम feature के बारे में जानेंगे जिसे हम मेल मर्ज कहते हैं इस feature का नाम यानी मेल मर्ज से हमें कुछ तो अंदाजा हो जाता है कि इसका तालुक postal mail या email से होगा लेकिन असल में ये क्या है और लफ्स merge का क्या मतलब है ये हम इस section में जानेंगे अब अगर तोनों अलफाज को इकठा करके देखी तो फिर mail मर्ज से कुछ ऐसा मतलब लिया जाता है कि हमारे पास कुछ information है जिसे हमें merge करके डाग के लिए तयार करना है ये डाग हमारी रवायती postal mail भी हो सकती है और हमारी electronic mail भी जो हम computer के जरीए भेजते हैं अगर आसान अलफाज में समझाना हो तो हम ये कहेंगे कि word processor में एक ऐसा feature मौजूद है जिसके जरीए हम एक ही letter बहुत से लोगों को बड़ी आसानी के साथ भेज सकती हैं और इस सारे काम में हम word processor के जरीए अपने पास मौजूद information को letters के साथ merge करती हैं अब ये letter कैसा होगा जो हम बहुत से लोगों को भेज रहे हैं इसकी मिसाल एक conference में शिरकत के लिए invitation cards की हो सकती है या club members के लिए कोई दावत नामा हो सकता है university students के नाम annual convocation में शिरकत का letter हो सकता है या फिर students के results भी हम इस तरीके से उन्हें इरसाल कर सकते हैं अब आप सोच चाहीं होंगे कि जब हम ऐसे invitation letter या result की बात करते हैं तो हमें हर letter में नए शखस का नाम या उस से relevant data type करना होता है और ये काम तो बड़ी तवज़ो और एहतियात से करने वाला होता है जी हाँ बिलकुल ऐसा ही है word processor का ये feature भी इसलिए है कि हम result sheets letters और invitations मकमल एहतियात के साथ तयार कर लें और उन्हें सही लोगों तक पहुचा सकें आपको मालूम है कि अक्सर इस तरह के दावत नामों में जो text type किया गया होता है वो सभी के लिए एक जैसा होता है तो फिर उसे तो हमें बार बार type करने की ज़रूरत नहीं पर तो सिर्फ लोगों के address का और उस information का है जो हम उन्हें इन्फरादी तोर पर इरसाल करना चाहते हैं लिहाजा mail merge का feature इन्हीं चन्द बातों को जहन में रखते हुए बनाया गया है और ये आपको तीन काम करने को कहता है पहले तो ये कि आप अपना letter तयार कर लें जो आप इरसाल करना चाहते हैं दूसरा ये कि आप इन लोगों की data list तयार करें जिन्हें ये खुतूद इरसाल किये जाएंगी इस list में उनके नाम, phone number और address के अलावा कोई भी information शामिल कर लें जो उन्हें भेजना मकसूद हो अपनी अपनी information के साथ letters तयार कर दिये जाएं जिन्हें बाद में अरसाल करना है अब और मजीद तफसील बताने से बहतर होगा कि हम उसे एक word processor की मदद से बना कर देखें कि सब काम कैसे होती हैं हम इस वक एक university convocation का invitation letter तयार करने जा रही हैं ये letter युनिवर्सिटी के students को भेजा जाएगा आपको मालूम है कि ये letter सभी students के लिए एक जैसा होगा जबके सिर्फ तलबा के नाम इसमें तबदील होंगे जो कि हम data list से हासिल करेंगे सबसे पहले हम letter को देखते हैं आपके सामने एक document मुझूद है जिसमें letter पहले से ही type कर लिया गया है जैसे आप इसको आने वाले एक फेज में भी type कर सकते हैं दरसल students का मुकमल नाम आएगा और टाइटल की जगा हम miss या mister लिखेंगे इसी तरह students father name के इलावा address के लिए भी तीन लाइन्स मुक्तस की गई है कुछी देर में हम इन तमाम आरजी लेबल्स की जगा student का असल नाम उनकी वल्दियत और डाग का पता देख रहे होंगे letter हमने पहले ही इसलिए तयार कर लिया है ताके अगले steps में हम सिर्फ mail merge के feature पर तवर्जो दे सकें लीजिए अब हम चलते हैं असल बात की तरफ और mail merge की options को देखते हैं mail merge का menu हमें mailing की tab में मिलेगा सबसे पहले हम mailing tab में मौझूद start mail merge पर क्लिक करते हैं जो list हमारे सामने है इसमें से हम सबसे आखरी option यानि step by step mail merge wizard पर क्लिक करते हैं जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो दाइचानिब एक pen खुल गया है जिसका title आपको एक mail merge नजर आ रहा है ये mail merge का pen हम से कुछ और काम करवाएगा जिनें हम एहतियाद से मुकमल करेंगे इन steps की तक्मील पर हम mail merge की तमाम जरूरतों को जान जाएंगे हर step में ये हमें कुछ options दिखाएगा जैसे ये अभी हम से पूछ रहा है कि आप किस किसम के document पर काम करने लगी हैं और नीचे कुछ options भी लिखी नजर आ रही हैं अभी हम चुँके एक letter तैयार कर रहे हैं इसलिए पहली option इस्तमाल होगी बाकी options की तफसील आप खुद explore कर सकते हैं क्यूंकि वो कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ या complex नहीं है एक मरतबा आपको simple letter बनाने का तरीका समझा जाए तो बाकी options भी आपके लिए आसान होंगी इस pen के नीचे देखिए आपको blue color से next starting document लिखा नजर आ रहा है हम अगले step पर जाने के लिए mouse pointer से इस पर click करते हैं इस step में हमसे पूछा जा रहा है कि आपके letter के लिए कौन से document इस्तमाल होंगे तीन options भी मौजूद हैं पहली option कहती है कि current document इस्तमाल करना है यानि बाए जानेब हमने जो letter कुछ देर पहले तयार कर लिया था उसी के साथ हम काम करना चाहते हैं दूसरी option में template इस्तमाल करने को कहा जा रहा है template एक खास पेराई में ready made document को कहती है और तीसरी option का मतलब है कि पहले से बने और type किये गए letter को इस्तमाल करना है फिलाल हमें पहली option ज्यादा suit करती है और ये पहले से ही selected है अगले step पर जाने के लिए हम pen के निचले हिसे में मौजूद select recipients के अलफास पर click करती है लीजिए अगला step हमारे सामने है यहां हमें उन लोगों को select करना है जिनको हम letters भेजना चाहते हैं यहां तीन options है पहली option कहती है कि एक पहली से मौजूद कोई list इस्तमाल कर ले जिसमें लोगों के नाम typed हैं लेकिन आपको मालूम है कि हमने अभी कोई list नहीं बनाई दूसरी option में लिखा है कि outlook contacts इस्तमाल कर ले outlook दरसल एक email software है जिससे अभी हमने इस्तमाल करना नहीं सीखा अगर मालूम हो तो फिर हम इस software में मौजूद लोगों के नाम और addresses इस्तमाल कर सकते हैं तीसरी option हमारे काम की है जिसमें लिखा है कि एक नई list बना ले चूंकि हम पहली मरतबा mail merge का feature इस्तमाल कर रही है लिहाजा एक fresh list बनाना ही हमारे लिए बेहतर है लीजिए हम mouse pointer की मदद से इस option के बाई जानिब से circle में एक मरतबा click करते हैं जैसे ही हमने इस पर click किया तो नीचे आपको कुछ तबदीली नज़र आई option के इस section के नीचे अब आपको type a new list का section नज़र आ रहा है जिसमें blue color से create का लफ्स भी लिखा है जिन लोगों को हम invitation letter इरसाल करना चाह रही है उनके नाम और address के list हम इसी option के जरिए बनाएंगी आईए अब create पर mouse pointer से एक मरतबा क्लिक करते हैं क्लिक करते ही आपके सामने एक window open हो गई है जिसका title है new address list इस window में आपको white color के boxes नज़र आ रही हैं जिनके बाइंजानिब उनके नाम लिखे हैं मसलन title, first name, last name, company name वगएरा ये दर असल address information को टाइप करने के लिए data entry form बना हुआ है जहां हम लोगों के addresses की detail टाइप कर सकते हैं ये data entry form एक वक्त में एक शखस का data type करने के लिए बनाया गया है इस form के नीचे की तरफ scroll bar मौजूद है जिसके जरीए हम इसमें मौजूद तमाम fields को देख सकते हैं आप देख रहे हैं कि इसमें बहुत सी fields ऐसी हैं जो अभी हमारे लिए गहर जरूरी हैं मसलन state, zip code, country और work phone वगएरा इन गहर जरूरी fields को खत्म करने और अपनी जरूरत के मुताविक इस form को तयार करने के लिए हम इसे कस्टमाइज करेंगे कस्टमाइज का मतलब आप जानते ही हैं कि किसी चीज़ को अपनी जरूरत के मुताविक ढालना इस form के बिलकुल नीचे चन्द बटन्स हैं जिनके नीचे कस्टमाइज कॉलम का बटन भी है हम इस पर माउस पॉइंटर से क्लिक करते हैं आप देख रही हैं के एक और विंडू हमारे सामनी है जिसका टाइटल कस्टमाइज एड्रस लिस्ट है इस जगा हम form में मौजूद तमाम फील्ड को एक लिस्ट की शकल में देख रही है हमें इस लिस्ट में सी गहर जरूरी फील्ड को डिलीट करना है और अपनी जरूरत की फील्ड का इजाफा करना है गहर जरूरी फील्ड को डिलीट करने के लिए पहले हम माउस पॉइंटर के जरीए से सेलेक्ट करते हैं और फिर दाएं जानिब डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं आपके सामनी एक मैसेज बॉक्स आ गया है जो आप से पूछ रहा है कि क्या वाकिए आप इस फील को डिलीट करना चाहते हैं साथ ही वो ये भी बता रहा है कि अगर इसे डिलीट किया गया तो इसमें मौजूद तमाम इन्फरमेशन भी डिलीट हो जाएगी अब चुँके हम जानते हैं कि ये फील्ड हमारे काम की नहीं और नहीं हमने अभी तक कोई डेटा एंटर किया है लहाजा हम इस वक्त येस के बटन पर क्लिक करके इस फील्ड को डिलीट कर देते हैं लीचे लिस्ट में से वो फील्ड निकाल दी गई है बिल्कुल इसी तरह हम गहर जरूरी फील्ड को लिस्ट में से डिलीट कर देंगे आप देख रहे हैं कि हमने इस लिस्ट में से गहर जरूरी फील्ड डिलीट कर दी है अब हमें एक फील्ड अपनी जरूरत के मताबिक शामिल करना है जो Father's Name की फील्ड है इसके लिए हमें दाई जानिब सबसे ओपर मौजूद Add के बटन पर क्लिक करना है आपके सामने Add फील्ड की एक छोटी से विंडो ओपन हो गई है यहां हम Father's Name टाइप करते हैं इसके बाद हम माउस पॉइंटर की मदद से OK के बटन पर क्लिक करते हैं वैसे आप चाहें तो Keyboard से Enter की भी प्रेस कर सकते हैं उससे भी यह विंडो क्लोज हो जाएगी आप देख रही हैं कि Father's Name की फील्ड लिस्ट में सबसे आखिर में है जबके इसे तरतीब के लिहाज से Last Name के बाद होना चाहिए इस फील्ड को उपर ले जाने के लिए हम Move Up का बटन इस्तमाल करते हैं यह देखिए, Move Up के बटन पर मतादद बार क्लिक करके हम Selected Field को मतलूबा जगा पर ले आए हैं आप Move Up और Move Down के बटन को इस्तमाल करके Selected Fields की तरतीब बदल सकती हैं इस Address List को हमने अपनी जरूरत के मताबग कस्टमाइज कर लिया है और अब हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं हम वापस अपने Address Information के फॉर्म में आ गए हैं आप देख रही हैं कि Data Entry Form की शकल पहले से मुख्तलिफ है इसमें अब सिर्फ वो फिल्ड नजर आ रही हैं जो हमारे Invitation Letter की जरूरत हैं अब हमारा काम ये है कि Students की Information यहां टाइप करना शुरू कर दें सबसे पहली हम Title की फील्ड में Mouse Pointer से क्लिक कर लेते हैं और Students का जो भी Title मुनासिब है वो टाइप करते हैं Title टाइप करने के बाद Keyboard से Tab की Press करते हैं और First Name की फील्ड में आ जाते हैं हम यहां Student के नाम का पहला हिसा टाइप करते हैं उसके बाद Tab की Press करके Last Name की फील्ड में जाते हैं और Student का Last Name टाइप करते हैं और इसी तरह हम बागी तमाम फील्ड में भी Data Enter कर लेते हैं आप देख रही हैं कि हमने पहले Student का डेटा तो टाइप कर दिया है अब दूसरे Student का डेटा कैसे टाइप करें इसके लिए हम इस Form के नीचे मौजूद बटन्स में से सबसे पहले बटन जिसका नाम New Entry है इस पर क्लिक करते हैं New Entry का बटन प्रेस करने से ये Form अब आप से अगले Student का डेटा लेने के लिए तयार है हम इस वक्त दूसरी Entry के लिए तयार है लीजिए हमने Students का डेटा इस Form के जरीए Enter कर दिया है हमने वक्त बचाने के लिए आपको सारी Data Entry करते हुए नहीं दिखाए लेकिन यकीन रखे हमने प्रॉपर तरीके से Data Entry की है कोई Short Cut इस्तिमाल नहीं किया Data Entry कर लेने के बाद हम इस Form को Close करना चाहते हैं ताके अगले स्टेप्स पर जा सकें इसके लिए विंडो के Bottom Right Corner में OK का बटन मौजूद है हम Mouse Pointer की मदद से इस पर क्लिक करते है OK के बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक और विंडो आ गई है जिसका Title Save Address List है हमने आपको शुरू में बताया था कि Mail Merge में दो काम बहुत अहम है एक Letter तयार करना और दूसरा Address List या Data List तयार करना हमने अभी अभी एक Student की जो Address List तयार की है इस वक्त इसी List को Save किया जा रहा है अगर इसे Save न किया गया तो हमारी सारी Data Entries जाय हो जाएंगी आप गहर से देखिए के उपर के हिस्से में Drop Down List में My Data Sources लिखा है ये एक ऐसी फोल्डर का नाम है जो हमारे My Documents फोल्डर के अंदर मौजूद होता है और इसमें उमूमन Mail Merge के लिए बनाई गई लिस्ट को Save किया जाता है इस लिस्ट को Save करने के लिए हमें इसका कोई नाम भी रखना है इस विंडो में नीचे की जानिब हम File Name की Drop Down List में इसका नाम टाइप करते हैं नाम टाइप करने के बाद हम Save के बटन पर एक मरतबा क्लिक करते हैं लीजे, लिस्ट सेफ हो गई और कुछी लम हो के बाद हमारे सामने ये मुकमल लिस्ट एक नई विंडो की शक्ल में आ गई है इस लिस्ट में तमाम टेटा हमें Columns की शक्ल में नजर आ रहा है जो Columns नजर नहीं आ रहे उन्हें हम Scroll Bar की मदद से देख सकते हैं इस विंडो में माजूद बागी बटन्स को देखने से पहले हम अपने Letter के साथ कुछ जरूरी सेटिंग्स करना चाहते हैं लेहाजा इस विंडो में माजूद OK के बटन को क्लिक करके इसे बंद कर देते हैं हमने चुँके Data List को Customize किया था और Letter भी खुद ही डिजाइन किया है लेहाजा इसकी बागी सेटिंग्स भी खुद ही करेंगे आप देख रही हैं कि Mailing टैप के नीचे कुछ और Menus का इजाफा हो चुका है ये Mail Merge के टूल पार है जिसे हम कुछ ही देर में इस्तिमाल करेंगे सेटिंग करने से पहले हम Mail Merge के Pen को इस Close के बटन को क्लिक करके बंद कर लेते हैं इसके बाद हम View टैप में मौजूद Zoom के मेन्यू में Page Width की Option पर क्लिक करते हैं और Page View को बढ़ा देते हैं ताके हमें तमाम काम वाज़े तोर पर नज़र आए आपको Letter में वही शुरू की चंद Lines नज़र आ रही हैं जिनके बारे में हमने कहा था कि इन RC Labels की जगा Students का असल डेटा नज़र आएगा हम अभी यही काम करने लगे हैं यानि इनकी जगा हमने जो डेटा लिस्ट में Fields बनाई थी उन्हें एड्रेस करने लगे हैं इसके लिए आपने Lesson Area को तवर्जव से देखना है कि हम यह काम कैसे करती हैं एक भी स्टेप अगर मिस हो जाए तो काम गलत हो सकता है सबसे पहले हमें जहां टाइटल और First Name वगरा लिखा नदर आ रहा है उस लाइन के शुरू में Mouse Pointer की मदद से क्लिक कर लेते हैं अब Mailing टैब में मौझूद Write and Insert Field के मैन्यू में एक बटन है जिसका नाम Insert Merge Field है इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक List ओपन हो गई है जिसमें हमारी बनाई हुई Fields की List नजर आ रही है सबसे पहली हम Title की Field जो के पहली नमबर पर है को Select करते हैं ये देखिए Title का लफ्स हमारे Letter में भी नजर आ रहा है और इसके दोनों जानिब खास निशान लगे हैं जिन्हें हम Angle Brackets भी कहते हैं ये निशान दरसल एक Data Field को वाज़े करते हैं इसके बाद हम First Name की Field को Mouse Pointer की मदद से Select करते हैं आप देख रहे हैं कि First Name के अलफाज भी Letter में Insert हो चुके हैं इसी तरीके से हम Last Name को Insert करते हैं आप देख रही हैं कि जहां कहीं हमारे Title, First Name और Last Name के Levels थे वो आगे Push हो गई हैं और उनकी जगा पर हमारी Data Fields आ गई हैं अब चुंके हमें RG Levels की जरूरत नहीं रही लहाजा हम इन्हें Delete कर देते हैं इनको Delete करने के लिए हम इस वक कीबोर्ट से Delete का बटन इस्तेमाल कर रही हैं ये देखिए, अलफाज Delete हो गए हैं एक बात आपने नोट की होगी कि अभी हमने जो Data Fields इस Line में Insert की हैं उनके दर्मियान मुनासिब फासला नहीं है ये फासला हमें खुद Space Bar की मदद से देना होगा इस वक्त हमारा करसर लाइन के आखिर में है हम कीबोर्ट पर मौजूद Left Arrow की के जरिए करसर को Last Name के अलफाज से पहले लेकर आती हैं आप नोट करें कि जैसे ही करसर किसी Data Field के पास आता है तो वो अलफाज Highlight हो जाती है ये भी एक Merged Data Field की निशानी है बहरहाल हम मख्सूस जगहों पर करसर लाकर Space Bar के जरिए अलफाज के दर्मियान Space बढ़ा देते हैं अब हम अगली लाइन में माजूद Father's Name को भी Replace करते हैं इसके लिए भी हम करसर को Father's Name से पहले ले जाते हैं करसर को मतलूबा जगह पर लाने के बाद हम एक बार फिर Mailing टैब में मौजूद Write and Insert Field के मैनियू में Insert Merge Field पर क्लिक करते हैं और हमारे सामने वोही Data Fields की लिस्ट खुल गई है हम Mouse Pointer की मदद से Father's Name पर क्लिक करते हैं और लीजे हमारी Data Field अब Blatter में Insert हो गई है एक बार फिर आप देख रहे हैं कि हमारे टाइप किये गए टेक्स्ट से पहले अब एक Data Field नजर आ रही है Father's Name के आरजी लेबल की अब हमें जरूरत नहीं लेहाजा हम इसे Delete कर देते हैं इन्ही Steps को Follow करते हुई हम Address Line 1, Address Line 2 और City के लेबल्स को भी Replace करते हैं ये देखिए हमने लेबल्स को Remove कर दिया है और इनकी जगा हमें Data Fields नजर आ रही है अभी तक हमने जितना भी काम किया है उसकी वज़ा से हमारी Students Address List हमारे Invitation Letter के साथ Connect हो गई है अब हम चाहते हैं कि इस सारी मेहनत का Result देखें इसके लिए हमें Mail Link टैब में से Preview Results का Button क्लिक करना है गोर से देखिए कि जैसे ही हमने इस Button पर क्लिक किया तो Data Fields की बज़ाए हमारी List में जो Actual Data Feed किया गया था वो नज़र आने लगा है और अगर बागी Students का भी Record देखना हो तो हम इसी Preview Results के साथ मौझूद End Record Navigation के Button को इस्तिमाल कर सकती है ये देखिए हम Next Record के Button पर क्लिक कर रहे हैं तो List में मौझूद Students का Data हमें तबदील होता हुआ नज़र आ रहा है लीचिये हमने एक Letter को एक Address List या Data List के साथ Merge करना सीख लिया है और हम इन्हें Navigation Button के जरिये भी देख रही है Edit Data List हमने ये तो सीख लिया कि एक Letter को List के साथ कैसे Connect करना है लेकिन अगर हमें List में कोई तबदीली या इजाफा करना हो तो ये कैसे मुम्किन होगा List को Edit करना बहुत आसान है और इसमें किसी Record को Add या Delete करना और भी सहल है हमारे सामने वोही Letter है जिसको अभी थोड़ी देर पहले एक Data List के साथ Merge किया था Mailing Tab में हमें Start Mail Merge का Menu Bar भी नज़र आ रहा है इस Menu Bar में बाइन जानिब से तीस्टे नंबर पर एक बटन है जिसका नाम Edit Recipient List है हम इसको क्लिक करती है आप देख रहे हैं कि हमारे सामने वोही List आ गई है जिसमें तमाम Students के Mailing Addresses है यहां से हम इस List में नए Records में इजाफा किसी Record में तबदीली या फिर एक Record को मुकम्मल तोर पर Delete भी कर सकते हैं अगर किसी Record में कुछ तबदीली करना है तो पहले इस List में से इस पर क्लिक कर लेती हैं ताकि वो Select हो जाए और फिर इस Window में नीचे मौजूद Data Source के नीचे वाले Box में जो Students.MDB लिखा हुआ है इसको Select करने के बाद Edit के बटन पर क्लिक करती हैं Edit के बटन पर क्लिक करते ही हमारे सामने Edit Data Source का Data Entry Form ओपन हो गया है यह वो ही Form है जिसमें हमने पहली मरतबा Students की तमाम डीटेल टाइप की थी यहां से हम किसी भी Field का Data दुरूस्त कर सकती हैं जैसा कि आप देख रही हैं हमने City की Field में शहर का नाम तबदील कर दिया है इसी विंडो में नीचे की जानिब आपको New Entry का बटन नजर आ रहा है जब आप कोई नया रेकॉर्ड शामिल करना चाहें तो इस बटन पर क्लिक करके Data एंटर कर सकते हैं एक रिकॉर्ड को मुकमल तोर पर डिलीट करने के लिए आप ये डिलीट एंटरी का बटन इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन खयाल रहे कि आप जिस रिकॉर्ड को डिलीट करना चाहते हैं वो आपको उपर मौजूद Fields में नजर आ रहा होना चाहिए जो रिकॉर्ड उपर मौजूद Fields में नजर आ रहा होगा सिर्फ वो ही डिलीट हो सकेगा जब आप रिकॉर्ड डिलीट करना चाहेंगे तो आप से confirmation मागी जाएगी कि क्या आप इस एंटरी को डिलीट करना चाहते हैं या नहीं येस के बटन पर क्लिक करने से रिकॉर्ड डिलीट हो जाएगा अगला बटन फाइंड का है इसके जरिये हम बहुत से रिकॉर्ड में से मतलूबा रिकॉर्ड तलाश कर सकते हैं इस बटन पर क्लिक करके हम Find Entry की एक छोटी से विंडो ओपन कर लेते हैं। हमें रेकॉर्ड से मुतालिक कोई भी लव्ज याद हो तो Find के सामने Box में टाइप करते हैं और Find Next के बटन पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए हमने एक स्टूडन का नाम टाइप करके Find Next का बटन क्लिक किया था। तो हमें पहली वाली विंडो में इस स्टूडन का रेकॉर्ड नुमाया करके दिखाई दे रहा है। Sort और Filter की Option भी हमारे लिए बहुत कारामत साबित होती है। जब हमें एक तवील रेकॉर्ड लिस्ट में से कुछ मखसूस रेकॉर्ड चाहिए हूँ तो हम इस फीचर को इस्तमाल करते हैं। आईए देखती हैं कि ये फीचर कैसे काम करता है। इसके लिए हमें इस Option पर एक मर्दबा क्लिक करना है। हमारे सामने Filter & Sort की एक विंडो ओपन हो गई है। हमें Filter Records की टैब में इस वक्त एक मखसूस शहर का रेकॉर्ड देखना है। लहाजा हम फीचर के सेक्शन में Drop Down List को ओपन करते हैं और City की फीचर को सेलेक्ट करते हैं। अगला सेक्शन Comparison का है। इसके नीचे मौझूद Drop Down List में से हम Equal To की Option को सेलेक्ट करते हैं। आखरी सेक्शन जो के Compare To का है वहाँ हम शहर का नाम टाइप कर देते हैं। अब इस सारी बात का मतलब ये बन रहा है कि City की Field में जहां भी इस मखसूस शहर का नाम नजर आए, कम्प्यूटर हमें वो तमाम Records निकाल कर दिखाए। जैसे ही हम OK के बटन पर क्लिक करेंगे तो वापस अपने Form पर आज आएंगे। और ये देखिए, यहां Total Entries List की तादाद हमें पहले से कम इसलिए नजर आ रही है क्यूंकि Filter करने के बाद Records कम हो गई हैं। सिर्फ यही Records ऐसे हैं जिनमें हमारे मतलूबा शहर का नाम है। आपने कुछ नोट किया, हमने City की Field को Filter किया था, तो इस जगा जो Drop Down Arrow बना है, इसका रंग Blue हो गया है। ये इस बात की पहचान है कि ये Filtered Field है। इस लिस्ट को वापस अपनी हालत में लाने के लिए हम इस Drop Down Arrow पर क्लिक करती हैं, तो एक लिस्ट ओपन हो जाती है। हम इसमें मौजूद Option All पर क्लिक करती हैं। ये देखिए, एक लमहे में लिस्ट की हालत तबदील हुई और तमाम रेकॉर्ड्स वापस अपनी असल हालत में आ गए। इस लिस्ट को Filter करने के अलावा हम इसे Sort भी कर सकती हैं, यानि रूफे तहजी के इतबार से तर्तीब में ला सकती हैं। इसका तरीका भी बहुत आसान है। हमें सिर्फ ये करना है, जिस फील्ड को हम Sort करना चाहते हैं, उसके Column Label पर एक मरतबा क्लिक करें। ये देखिए, जब हम Mouse Pointer की मदद से Column Label पर क्लिक करते हैं, तो तमाम डेटा एक लमहे में तर्तीब में आ जाता है। अगर दोबारा क्लिक किया जाए, तो तर्तीब उलट जाती है, यानि अगर पहले Ascending Order था, तो दोबारा क्लिक करने से Data Descending Order में चला जाता है। जब हम एक लेटर को Data List या Address List के साथ Connect कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद बारी आती है Document Merging की। ये वो फेज है, जिसके Records को एक-एक करके Mail Letter के साथ Merge, यानि मिला दिया जाता है। हर Record हमारे Mail Letter के साथ Merge होने के बाद Personalized Letter बनाता है। Personalized Letter से हमारी मुराद वो Letter है, जो हम किसी Student को भेज सकेंगे। जब ये Letter उस Student तक पहुंचेगा, तो उसे यही लगेगा कि खास तौर पर उसी के लिए बनाया गया है। जबके ये बात सेफ हमें मालूम है कि ये बहुत सारे Letters Mail Merge के जरीए तयार किये गए हैं। जब हम एक List को Letter के साथ Merge करेंगे, तो Word Processor एक नई Document पनाएगा, जिसमें हर नए पेज पर आपको एक Student के लिए Letter तयार मिलेगा। ये काम करने के लिए हम Mailing टैब में से Finish and Merge के बटन पर Mouse Pointer से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो List ओपन होती है, उसमें से हम Edit Individual Documents पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो गई है, जिसमें तीन Options हैं। पहली Option All की है, जिसका मकसद ये है कि तमाम Record इस्तमाल किये जाएं और सब के लिए Letter बनाया जाएं। Grant Record की Option का मतलब ये है कि इस वक जो Record हमें स्क्रीन पर नजर आ रहा है, सिर्फ उसका Letter तयार हो। और आखरी Option में आप Record नंबर की Range बता सकते हैं, मसलन रेकॉर्ड नंबर 1 से लेकर 16 तक जितने भी Students हैं, सिर्फ उनके लिए Letter तयार किया जाए। फिलहाल हम All की Option के साथ ही Document Merge करवाएंगे, इसके लिए हमें OK के बटन पर क्लिक करना है। ये लीजिए, चन्द लम्हों में Word Processor ने तमाम रेकॉर्ड को स्टूडेंट के नाम और एड्रेस के साथ Personalized Letter की शकल में तयार कर दिया। आपको बताते चलें कि ये एक नई Document है, जिसका नाम Letter 1 है। इस Document को आइंदा इस्तमाल करने या इसके प्रिंट आउट लेने के लिए आपको इसे सेव करना होगा। Mailing Envelopes जब हम Mail Merge के जरीए Letters तयार कर लेते हैं, तो उन्हें Envelopes में डाल कर Mail भी करते हैं। जैसे हमने Address List तयार की थी और इससे Letters तयार किये थी, बिलकुल उसी तरह हम Postal Mail के लिए Envelopes भी तयार कर सकते हैं। जाहर है कि जिन Students के लिए Letter तयार हुए हैं, उन्हीं के लिए Mailing Envelopes भी बनेंगे। लेकिन क्या हम Addresses की List दोबारा बनाएंगे। जी नहीं, ऐसा नहीं होगा। हमने List बनाने की महनच जो एक मरतबा की थी, उसे हमने Save करके रखा था। वही List अब दोबारा इस्तिमाल होगी और हम उसे से Envelopes तयार करेंगे। Mailing Envelopes तयार करने के लिए हम एक Fresh Document ओपन कर लेते हैं। लीजी, एक Blank Document फाइल हमारे सामनी है। इस वक्त हम Mailings की Tab पर क्लिक करती हैं। आप गोर से देखिए, इस Ribbon बार में मौझूद अकसर बटन्स ग्रे कलर की हैं। दर असल ये बटन्स इस वक्त disabled हैं। यानि इन्हें इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इस Ribbon बार में सबसे पहला Menu Create का है। इस Menu में मौझूद Envelops के बटन पर क्लिक करती हैं। हमारे सामनी एक Window Open हो गई है। हम इस वक्त Envelop बनाना चाह रहे हैं। लेहाजा इस Window में मौझूद नीचे Option के बटन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के फॉरण बात हमारे सामने Envelop option की Window आ गई है। इस लिस्ट में इस वक्त Size 10 लिखा नजर आ रहा है। ये एक Normal Size का Envelop है। जिसका Preview हम नीचे देख सकते हैं। फिल हाल हमें इसी तरह के Envelop की जरूरत है। लिहाजा हम कोई और Size सिलेक्ट नहीं करेंगी। Preview में आप देख रहे हैं कि साम्पल के Top Left Corner में कुछ Lines बनी हुई हैं। ये Return Address टाइप करने की जगा है। Return Address हम उस Address को कहते हैं जहां से Letter भेजा जा रहा है। अगर Letter अपनी मन्जिल तक न पहुंच सके तो उसे वापस Return Address पर भेज दिया जाता है। Envelope के तकरीबं दर्म्यान में यहां Delivery Address लिखा जाता है। फिलहाल हम इस Window में कोई तबदीली किये बगएर Add to Document के बटन पर क्लिक करते हैं और वापस Document की तरफ चलते हैं। आप देख रही हैं कि Document के पहले पेज का Size तबदील हो गया है। दरसल अब यह Document नहीं है बलके एक Envelope है जो अभी हमने Select किया था। इस Envelope पर हमें कुछ भी लिखा नजर नहीं आ रहा और नहीं Delivery Address या Return Address के लिए Lines बनी नजर आ रही है। दरसल यह दोनो टाइप के Address टाइप करने के लिए यहाँ Invisible Boxes हैं। Envelope के Top Left Corner में Return Address के लिए जगा बनी हुई है। हम Mouse Pointer से वहाँ क्लिक करते हैं। यह देखिए, करसर ब्लिंक कर रहा है। हम यहाँ Return Address टाइप कर लेते हैं। इसका Font Size अमूमन छोटा होता है। Delivery Address का Box तकरिबन तर्म्यान में होता है। हम Mouse Pointer से यहाँ पर क्लिक करते हैं। यह देखिए, एक Box का Border हमें नजर आ रहा है। और करसर भी ब्लिंक कर रहा है। इस जगा हम Address List में से Records Insert करेंगे। जिस तरह हमने Letter में Field Insert की थी, बिलकुल इसी तरह यहाँ भी होगा। पहला स्टेप यह है कि हम वो Address List ओपन कर लें, जो हम बना चुके हैं। Start Mail Merge के मेनियू में, बाइजानिब से दूसरा बटन, Select Recipients का है। हम उसे क्लिक करते हैं। इसे क्लिक करते ही, एक List ओपन हो गई है। इसमें से हम Use Existing List पर क्लिक करते हैं। एक Window ओपन हो गई है। यहां से हम By जानिब दी गई Directories में से Documents पर क्लिक करते हैं। अब हमारे सामने दाइजानिब इस Directory में मौझूद मुख्तलिफ फोल्डर की List आ गई है। इसमें से एक फोल्डर का नाम My Data Source है। हम इसको सेलेक्ट करके Open की बटन पर क्लिक करते हैं। इस Window में हमें एक फाइल नजरा रही है, जिसका नाम Students है। यह List हमने उस वक तयार की थी, जब हम Letters बना रही थी। हम इसी Address List को Envelope बनाने के लिए भी इस्तिमाल करेंगे। क्यूंकि Students तो वही हैं। हम इस फाइल पर Mouse Pointer से क्लिक करके इसे सलेक्ट कर लेते हैं। और इस Window के Bottom Right Corner में मौझूद Open के बटन पर क्लिक करते हैं। Window तो Close हो गई। लेकिन इसका फाइदा क्या हुआ। आपने शायद नोट किया हो के Mail Merge Ribbon Bar के अकसर बटन्स पहले Gray Color के थे। लेकिन अब उनके रंग तबदील हो गए हैं। और ऐसा लगता है जैसे ये सब On हो गए हैं। दरसल जब हमने Student Address List को सिलेक्ट करके Open का बटन दबाया था। तो उस वक्त ये Address List हमारे Envelope के साथ Merge होने के लिए तयार हो गई थी। जिस वज़ा से ये बटन्स भी On हो गई हैं। Mail Merger Ribbon Bar में एक बटन है जिसका नाम Insert Merge Field है। हम उस पर क्लिक करते हैं। एक List ओपन हो गई है जिसमें Student Address List में मौजूद Fields नजर आ रही हैं। हमें इस वक्त इनमें से कुछ Fields अपने Envelope के Delivery Address Box में Insert करना हैं। तरीका बहुत आसान है। जो Fields हमें चाहिए हम उन पर क्लिक करते हैं और Insert का बटन प्रेस कर देते हैं। इस तरह हम बारी-बारी तमाम जरूरत की Fields को Insert कर लेते हैं। और फिर इस Window में Close के बटन पर क्लिक करके इसको बंद कर देते हैं। आप देख रहे हैं कि तमाम Fields Box के अंदर हैं लेकिन सारे एक दूसरे के करीब करीब हैं। इनको मुनासिब फासले पर लाने के लिए हम Space Bar की मदद से इनके दर्मियान Space देंगे। और जिन Fields को हम एक नई लाइन में चाहते हैं, उन्हें हम Enter की की मदद से Next Line में ले जाएंगे। जैसा कि आप देख रही हैं। इस वक्त आपको सर्फ Fields के नाम नजर आ रहे हैं, जबकि हम तो असल डेटा देखकर verify करना चाहते हैं कि हमारा काम हुआ या नहीं। इसके लिए हमें Mail Merge Ribbon Bar में से Preview Results के बटन पर क्लिक करना है। आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने उस बटन पर क्लिक किया, तो Data Fields की बजाए हमारी Address List में जो Actual Data Feed किया था, वो नजर आने लगा है। और बाकी Records भी देखना हूँ, तो हम इसी Toolbar में मौझूद इन Records Navigation के Buttons को इस्तेमाल कर सकते हैं। Printing Envelopes हमने अभी तक एक Letter और Envelop को Address Data List के साथ मर्ज करना सीख लिया है। जब हमारी Address List हमारे Envelop या Letter के साथ मर्ज हो जाती है, तो हम इसका Print Out भी ले सकते हैं। इस वक्त हमारे सामने Envelopes Address Data List के साथ Connected हैं, और हम उनका Print Out ले सकते हैं। जब हम Printing की Option सेलेक्ट करेंगे, तो लिस्ट में से एक Record हमारे Envelop के साथ मर्ज होगा और इसका Print Out निकलाएगा। इस तरह हम तमाम Address का Envelopes पर Print निकाल लेंगे। Print Out लेने के लिए हम Finish and Merge के मेन्यू से Print Documents की Option पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने से हमारे सामने एक छोटी सी Window ओपन हो गई है, जिसमें तीन Options हैं। फिलहाल हम All की Options के साथ Envelopes की Printing करवाना चाहते हैं। ये Option पहले ही Selected है और हमें सिर्फ OK के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं, तो हमारे सामने Print की Window ओपन होकर आ जाती है। ये तरसल हमारे Computer के साथ Attached Printer की Window है। हो सकता है कि आपके Computer के साथ Printer ना लगा हो, तो आपको ये Window नजर नहीं आएगी, बलके कोई Error Message आ सकता है, जिसमें लिखा हो कि आपके Computer के साथ Printer Attached नहीं, लिहाजा आप Print Out नहीं ले सकते। बहरहाल, हमें इस वक्त इस Window में किसी सेटिंग को तबदील करने की जरूरत नहीं, और सेफ OK के बटन पर क्लिक करना है। OK के बटन पर क्लिक करने से पहले जरूरी है कि हम Printer में कागस या सही Size के Envalops को सही रुख में लगा लें, ताके Printing के दौरान कोई दुश्वारी पेश ना आई। Summary इस Lesson में आपने सीखा कि Mail Merge का Feature क्या है और इसे हम किस मकसद के लिए इस्तमाल कर सकते हैं। Mail Merge के जरूरी और एहम Steps कौन से हैं? Mailing List कैसे तयार की जाती है? एक Letter या Document को हम Mailing List के साथ कैसे Attach या Merge करते हैं? Mailing Envelopes कैसे तयार किया जाते हैं? और आखर में ये कि Merge Document का Print कैसे लिया जाता है?